ASK classes के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। लीजिए स्टूडेंट्स, फाइनली आप लोग के सामने क्वेश्चन बैंक कक्षा 11वीं के गणित का लेकर के आ चुका हूं और इनमें से उन सभी क्वेश्चंस को टिक कराने वाला हूं जो तुम्हारे परीक्षा में 100% देखने को मिलेगा। देखिए स्टूडेंट्स, एक एक क्वेश्चंस को कवर करेंगे, वो भी हम ब्लूप्रिंट के थ्रू कवर करेंगे। तो अगर तुम वीडियो देखना स्टार्ट कर दिए हो तो वीडियो को एंड तक देखना। डेफिनेटली जिन क्वेश्चंस को मैं टिक कराऊंगा तुम्हारे जिले में सेम टू सेम वही पेपर देखने को मिलेगा। तो चलिए स्टूडेंट्स, बिना टाइम वेस्ट किए फटाफट वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और देख लेते हैं किस प्रकार से ब्लूप्रिंट है और क्या हो गई हमारे क्वेश्चंस। देखिए, जैसे मैं ओपन करता हूं तो सबसे पहले हमारे नजरों में पड़ता है ब्लूप्रिंट एंड ब्लूप्रिंट के अकॉर्डिंग 80 नंबर का पेपर रहेगा, समय वही पुराने 3 घंटे। यहाँ पर कई सारे चैप्टर्स का नाम मेंशन है एंड यहाँ पर लिखा है कुछ रिड्यूस सिलेबस। तो रिड्यूस जो है ना वो तो आपके पेपर में आ नहीं रहा है। फिर हम यहाँ से कवर करेंगे किस चैप्टर से कितने नंबर का पूछा जाएगा। देखो यहां पर लिखा है अध्याय एक समुच्चय, यहां से टोटल 8 नंबर का आएगा। वस्तुनिष्ठ प्रश्न 5 नंबर का और 3 नंबर का एक प्रश्न, मतलब इस चैप्टर पर ज्यादा फोकस करना है तो वो है वस्तुनिष्ठ प्रश्न। इस पर ज्यादा फोकस करना क्योंकि यहीं से बहुत सारे प्रश्न देखने को मिल रहा है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अध्याय 2 संबंध एवं फलन जो बोला गया है, यहां से 1 नंबर का एक प्रश्न आएगा और, और 2 नंबर का 2 प्रश्न देखने को मिलेगा। तो चलिए सबसे पहले हम समुच्चय, संबंध एवं फलन से सभी क्वेश्चंस को टिक कर लेते हैं। देखो भाई साहब, ये रहा आपका समुच्चय। समुच्चय होता क्या है तो वस्तुओं के सुपरिभाषित समूह को समुच्चय कहते हैं। और समुच्चय में यहां पर जितने भी 1 नंबर के क्वेश्चंस दिए गए हैं, प्लीज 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 इसे अच्छे से देख लेना। आगे बढ़ते हैं, अब हम देख लेते हैं 3 नंबर के हिसाब से कौन-कौन से प्रश्न पूछे जाएंगे आपके समुच्चय वाले चैप्टर से। तो देखो सबसे पहले आपके सामने रहा प्रश्न नंबर 17, इसे अच्छे से रीड कर लेना, आपके परीक्षा में ये प्रश्न आ रहा है। आगे देख लेते हैं, एक नेक्स्ट सेट में आ रहा है प्रश्न नंबर 19। देख लीजिए यहाँ पर क्वेश्चन लिखा है कि किसी स्कूल के 400 विद्यार्थी का सर्वेक्षण में से 100 विद्यार्थी सेब का रस, 150 विद्यार्थी संतरे का रस और 75 विद्यार्थी सेब और संतरे दोनों का रस पीना पसंद करते हैं। तो ज्ञात कीजिए कि ऐसे कितने विद्यार्थी हैं जो ना तो संतरे का ना तो सेब का रस पीना पसंद करते हैं। तो उनको रस बताना है कि देख लो भैया, ऐसे 225 विद्यार्थी जो किसी का रस पीना पसंद नहीं करते। तो ये रहा आपके सामने, प्लीज आपको यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा और यही पढ़ करके जाना है। आगे देख लेते हैं 21 नंबर, इस क्वेश्चन को टिक कर लो, ये आपके परीक्षा में पूछा जाएगा। तो यहां से केवल आपके लिए मैं 3 प्रश्न ही टिक कराया हूं एंड यही 3 प्रश्न आपके जिला में देखने को मिलेगा। आगे देखते हैं अध्याय 2 जो आपका संबंध एवं फलन, यहां से 2 नंबर का प्रश्न पूछा जाएगा, वो भी कितने आएंगे तो 2 नंबर के 2 प्रश्न आएंगे। तो आइए देख लेते हैं फटाफट।
चार पांच प्रश्न को हम टिक कर लेते हैं। देखो सबसे पहले सातवां नंबर ये आपके परीक्षा में आएगा, आगे छोड़ दो, यहाँ से कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। पेज पलटा देते हैं, उसके पहले देख लेते हैं तेरहवां नंबर, ये आपके परीक्षा में पूछा जाएगा, ठीक है। दिख रहा है ना, थोड़ी साइन ज्यादा कर रहा है मेरी पेंसिल, अरे बाप रे पेंसिल काफी अच्छी है मेरे पास, ठीक है। तो ये आपके परीक्षा में पूछा जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं नेक्स्ट, यहाँ पर सत्रहवां नंबर, इसे अच्छे से रीड कर लेना, ये आपकी परीक्षा में पूछा जाएगा। बीसवां नंबर आ रहा है आपके पेपर में और इक्कीसवां नंबर आपके पेपर में आ रहा है, तो ये आपको प्रिपेयर करना है, ठीक है। अच्छे से पढ़ लेना यदि टॉप करना चाहते हो तो। आगे देख लेते हैं अध्याय तीन त्रिकोणीय फलन, यहां से कितने नंबर का आएगा, तो यहां से पहले ब्लूप्रिंट देख लेते हैं। अकॉर्डिंग टू ब्लूप्रिंट यहां से दस नंबर का पूछा जाएगा। अरे बाप रे, मतलब चैप्टर बड़ा है। एक नंबर के पांच प्रश्न, वस्तुनिष्ठ ज्यादा आ रहा है, मतलब वस्तुनिष्ठ यहां से पढ़ना है। दो नंबर का एक प्रश्न, तीन नंबर का एक प्रश्न, कुल मिला के ऑल ओवर बात करूं तो ये चैप्टर ही बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो आइए देख लेते हैं यहां से कौन कौन से प्रश्न आएंगे। वस्तुनिष्ठ के लिए आप देख लेना, यहाँ पर लिखा गया है, ठीक है। और यहाँ से वस्तुनिष्ठ हमेशा पूछता है और पूछा भी है, और इस बार भी पांच नंबर का पूछा जाएगा। तो सही जोड़ी यहाँ से पूछता है ज़्यादातर, तो सही जोड़ी में आप इन सबको अच्छे से प्रिपेयर कर लेना, ठीक है। ज़्यादातर इस चैप्टर से सही जोड़ी ही आता है। चलिए आगे देख लेते हैं नेक्स्ट हमारा पांचवा नंबर प्रश्न जो दो नंबर के हिसाब से आएगा, तो प्लीज इसे अच्छे से प्रिपेयर कर लेना। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट हमारा दसवां नंबर हो गया, इसे अच्छे से प्रिपेयर करना, ये पूछा जाएगा तीन नंबर के हिसाब से, ठीक है। तो आप इन सभी का स्क्रीनशॉट ले लो। आगे देख लेते हैं प्रश्न नंबर बारह और तेरह में से ये अलग अलग सेटों में आ रहा है, करने का तरीका सेम है दोनों प्रश्न का, तो प्लीज ये तो बारह टिक कर लो, ये तो तेरह, लेकिन एक सवाल को अच्छे से पढ़ करके जाना, ठीक है। तरीका सेम है, कोई कोई सेट में यहाँ पर जैसे साइन है तो कॉस दे दिया है, कॉस है साइन दे दिया है, इस प्रकार चेंजिंग है, बाकी क्वेश्चन सेम आ रहे हैं, ठीक है जी। आगे देख लेते हैं टेन पंद्रह का मान निकालने के लिए दो नंबर का प्रश्न पूछा जाएगा, और कहीं पर टेन का दे रहा है, कहीं पर साइन का दे रहा है। देखो जैसे ऊपर साइन पचहत्तर का है, कहीं पर टेन का दे रहा है, कहीं पर साइन का दे रहा है, कहीं पर आपके sine cos ten, sine cos ten, कहीं पर कॉस को दे रहा है, ठीक। ये तीन चीज दे रहा है, साइन कॉस टेन, ठीक, ये तीनों चीज दे रहा है। चलिए आगे देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, तीन नंबर के हिसाब से एक प्रश्न आइए रहा तेईसवां नंबर, तो आप इसका भी फोटो खींच लीजिए, ये आपके जिला में आएगा, ठीक है। आगे देख लेते हैं, ये रहा आपके सामने छब्बीसवां नंबर, तो आप इसका भी फोटो खींचिए, बस इसका ये रहा फुल सोल्यूशन। आगे देख लेते हैं अट्ठाईसवां नंबर, सभी तीन नंबर के हिसाब से हैं, सभी आपके जिले के क्वेश्चन हैं, ठीक है। चलिए मैं पेपर भी लेकर के आऊंगा, जल्द लेकर के आऊंगा, लेकिन सबसे पहले इनको देख लो। आगे देख लेते हैं बत्तीसवां नंबर और आगे देख लेते हैं तैंतीसवां नंबर। देखो अगर तुम क्वेश्चन बैंक को अच्छे से देख के आते हो ना, तो चाहे मध्य प्रदेश के तुम किसी भी जिले से क्यों ना हो, पूरे के पूरे जिले के पेपर यहीं से आ रहे हैं। लेकिन अगर तुम इसे अच्छे से नहीं देख के जाओगे ना तो फिर लॉस हो जाएगा, क्योंकि मैं तो जो पेपर लाऊंगा एक या दो जिले का लाऊंगा, भाई इतने कम समय में सभी जिले का पेपर प्रेजेंट करना मुश्किल है, इसीलिए मैं क्वेश्चन बैंक से टिक करा रहा हूं कि पढ़ लो यहां से, ठीक है। चलिए एक नेक्स्ट क्वेश्चन चौंतीसवां नंबर इसे अच्छे देख लेना, ये आपकी परीक्षा में आया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अध्याय पांच, सम्मिश्र संख्या संख्याएं और द्विघातीय समीकरण, यहां से कितने नंबर का आएगा, तो यहां से टोटल सात नंबर का आएगा। एक नंबर के तीन प्रश्न आएंगे और चार नंबर के एक प्रश्न आएंगे, मतलब तीन नंबर का बेटे ज्यादा है। तो चलिए देख लेते हैं भैया कि कौन कौन से प्रश्न पूछे जा रहे हैं। देखो आठवां नंबर देखो, सबसे पहले इन प्रश्न को हल करो, ये आपके परीक्षा में देखने को मिलेगा। आगे देखते हैं तो ये रहा आपके सामने दसवां नंबर, तो इसे अच्छे से अटेम्प्ट कर लो, ये तुम्हारे परीक्षा में देखने को मिलेगा। आगे बढ़ते हैं तो यहाँ से कोई भी क्वेश्चंस नहीं आ रहे हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो ये रहा आपके सामने सोलह नंबर, तो आप इसे अटेम्प्ट करो। आगे देख लेते हैं, ये रहा आपके सामने बीसवां नंबर, तो इसे आप अच्छे से अटेम्प्ट कर लेना, अच्छे से पढ़ लेना, तुम्हारे एग्जाम में हंड्रेड परसेंटेज देखने को मिल रहा है। आगे देख लेते हैं, ये रहा आपके सामने बाईसवां नंबर, तो प्लीज आप इसका ही फोटो खींच लीजिए। चलिए आगे देखते हैं, ये रहा चौबीसवां नंबर प्रश्न। देखो सत्ताईस एक्स स्क्वायर माइनस दस एक्स धन एक बराबर शून्य है, तो इसे हल कीजिए और इस फार्मूले से आपको हल करना है, ठीक है। तो आप इसका ही फोटो खींच लीजिए। चलिए जी आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट यहाँ से कोई भी क्वेश्चंस नहीं आ रहे हैं, ठीक है। यहाँ से आपको देखना है आपका प्रश्न नंबर चौंतीस, चौंतीस को अच्छे से प्रिपेयर कर लेना। देखो समीकरण दिया है ना ये, इसे हल कीजिए, ठीक ये दिया है, ये समीकरण हल कीजिए। मतलब समीकरण को हल करने के लिए आपके जिला में दो क्वेश्चन देखने को मिलेगा, दो प्रश्न। जी हाँ आपने सही सुना, दो प्रश्न देखने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देख लेते हैं और कौन से क्वेश्चन आ रहे हैं। तो नेक्स्ट देख लो पैंतीस नंबर यहाँ से पूछा जाएगा, तो आप इसे अच्छे से प्रिपेयर कर लेना। बाकी यहाँ से एक अंतिम प्रश्न आपको सैंतीस नंबर अच्छे से रेडी करना है, बस इतना प्रश्न रेडी करना है, बाकी सब छोड़ दो, कोई भी नहीं आ रहा है। चलिए आगे देखते हैं अध्याय छह रैखिक असमिकाएं, यहां से कितने नंबर का पूछा जाएगा। तो रैखिक असमिकाएं से टोटल चार नंबर का प्रश्न पूछा जाएगा, एक नंबर के दो प्रश्न आएंगे और दो नंबर का एक प्रश्न आएगा। मतलब इस चैप्टर से हमें सिंपल सा छोटे वाले क्वेश्चंस रेडी करने हैं, ठीक है जी। तो ये रहा आपके सामने रैखिक असमिकाएं, इसमें प्रश्न नंबर छह को देख लेते हैं। ये रहा आपके सामने छठवां नंबर, तो प्लीज इसका फोटो खींच लीजिए, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं प्रश्न नंबर दसवां, तो दसवें का फोटो खींच लीजिए, ये रहा आपके सामने, प्लीज टेक अ स्क्रीनशॉट। चलिए साइड करते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट यहाँ से कोई भी क्वेश्चन नहीं आएगा। अट्ठारह नंबर आप देख सकते हो, ये तुम्हारे परीक्षा में देखने को मिलेगा, ठीक है। चलिए साइड करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट यहाँ से आपको एक देखना है बाईसवां नंबर, बस बाकी कोई क्वेश्चन है वैसे बाईसवां नंबर नहीं आ रहा, दो नंबर के हिसाब से इतना क्वेश्चन कभी नहीं पूछता है, ठीक है। आपको केवल अठारह देखना है, अगेन देख लो, डू इट अगेन, आपको दसवां देखना है, अठारहवां देखना है और आपको बस बस यहाँ से इतना ही प्रिपेयर करना है, बाकी कुछ आ ही नहीं रहा, कोई मतलब नहीं, ठीक है। ये देखना चाहे तो देख सकते हो एक बार पंद्रहवां नंबर, बस बाकी मत देखना, ठीक है, बाकी मत देखना, बोल दिया मतलब मत देखना, भरोसा रखो, यही प्रश्न आएगा जो मिडिल, जो सॉरी एस के तुमको बता रहा है। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट सातवां नंबर। सातवां नंबर कहता है कि क्रमचय एवं संचय, यहां से कितने नंबर का आएगा, तो यहां से टोटल पांच नंबर का पूछा जाएगा, मतलब एक नंबर के दो प्रश्न और तीन नंबर का एक प्रश्न। आइए भाई देखते हैं तीन नंबर के कौन कौन से क्वेश्चन आएंगे। सबसे पहले आपको सातवें नंबर को अच्छे से प्रिपेयर करना है, ये तुम्हारे परीक्षा में आएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट यहाँ से कोई भी नहीं आ रहा, इसे छोड़ दो। यहाँ से देख लो अट्ठारहवां नंबर, इसे अच्छे से प्रिपेयर कर लो, ये तुम्हारे परीक्षा में पूछा जाएगा। आगे देख लेते हैं बीसवां नंबर, ये तुम्हारे परीक्षा में आ रहा है तो आप इसका फोटो खींचो। इक्कीसवां नंबर देखो, ये तुम्हारे परीक्षा में आ रहा है तो आप इसका फोटो खींच लो। चलिए यहां से देख लेते हैं सत्ताईसवां नंबर, तो ये तुम्हारे परीक्षा में आएगा तो इसका फोटो खींच लो, ठीक है। आगे देख लेते हैं इकतीसवां नंबर, तो आप इसका फोटो खींच लो, ये तुम्हारे परीक्षा में आएगा। और यहीं पर देख लो चौंतीसवां नंबर, तो ये तुम्हारे परीक्षा में पूछा जाएगा, तो आप यहां से इसका फोटो खींच लीजिए।
चलिए साइड करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्या, खत्म, चैप्टर ही खत्म। आगे देख लेते हैं अध्याय आठ द्विपद प्रमेय। यहां से कौन कौन से प्रश्न आ रहे हैं, तो द्विपद प्रमेय से चार नंबर का पूछा जाएगा। कौन कौन से, एक नंबर के दो प्रश्न आ रहे हैं द्विपद प्रमेय, एक नंबर के दो प्रश्न आ रहे हैं और दो नंबर के एक प्रश्न आ रहे हैं। मतलब यहां से बस, सॉरी यार, वस्तुनिष्ठ आ रहा है एक नंबर का दो प्रश्न और दो नंबर का एक प्रश्न, मतलब वही द्विपद प्रमेय से भी छोटे नंबर, छोटे छोटे क्वेश्चन पूछे आएंगे। तो आइए देख लेते हैं दो नंबर के हिसाब से सभी प्रश्न को। सबसे पहले आप देख लो आपका छठवां नंबर ये रहा, तो प्लीज आप इसका फोटो खींच लीजिए, ठीक है जी। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट दसवां नंबर, तो आप इसका फोटो खींच लीजिए। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट बारहवां नंबर, तो आप इसका फोटो खींच लीजिए, ठीक है। हम्म, बाकी यहाँ से कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा है। नेक्स्ट देख लो बीसवां नंबर, आप इसका फोटो खींचो, ठीक। बस भैया बंद करो फोटो खींचना, इतना ही पूछा रहा है। ये रहा बाईसवां नंबर और ये रहा आपका एक अट्ठाईसवां नंबर। बस इतना क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा। मैं उम्मीद करता हूं स्टूडेंट्स आपको सभी जिले का प्रश्न, पाठ आठ तक के सभी प्रश्न मिल गए होंगे। जल्द ही मिलेंगे एक सेकंड पार्ट के वीडियो में, जिसमें कवर करेंगे अध्याय नौ से लेकर के आगे के क्वेश्चंस को। अध्याय नौ से लेकर के पंद्रह तक के सभी प्रश्न को कवर कर लेंगे, मतलब सभी चैप्टर के क्वेश्चंस को कवर करेंगे, ताकि आपका एग्जाम बहुत ही अच्छा जाए। बाकी मैं कोशिश करता हूं कि जल्द ही कुछ कुछ जिले का रियल पेपर प्रोवाइड करा दूं, तो आप किस जिले के विद्यार्थी हैं कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। और अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने मित्रों के साथ शेयर कीजिएगा, और अगर पहली बार आए एएसके Classes में चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जल्दी मिलते हैं सेकंड पार्ट के साथ, सभी के लिए बाय बाय एंड आपके एग्जाम के लिए ऑल द बेस्ट।